हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका अपनी ही चैनल Raksha ki Rasoi में। तो आज रक्षा फिर से हाजिर है आपके लिए एक नया वीडियो लेकर के। तो आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो डेफिनेटली आप मुझसे जुड़े होंगे, मेरी चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे। लेकिन हाँ, अगर आप मेरी चैनल पर अभी न्यू आए हैं तो नीचे दिया गया लाल बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन दिया गया है उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिए। इससे होगा ये कि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगी उसका एक नोटिफिकेशन या एक मैसेज आप तक पहुंच जाएगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि Raksha ki Rasoi ने एक वीडियो अपलोड किया है और आपको नई नई रेसिपी और टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में पता चल जाएगा। और हाँ फ्रेंड्स, ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका कोई चार्ज नहीं लगना है, कोई नुकसान नहीं है। इससे आप नई नई चीज़ें सीख पाएंगे और मुझसे जुड़े रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बच्चों के लिए स्पेशल रेसिपी जो रोटी से बनती है। इस बहाने आपके बच्चे रोटी भी खा लेंगे, सब्जी भी खा लेंगे और बहुत ही टेस्टी उनको रेसिपी भी मिल जाएगी। तो यहाँ पर हम बनाने वाले हैं रोटी पिज़्ज़ा। बहुत ही आसान तरीके से आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और खाने में इतनी लाजवाब, यकीन मानिए फ्रेंड्स कि आप रियल पिज़्ज़ा खाना भूल जाएंगे। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, रोटी पिज़्ज़ा बनाने के लिए यहाँ पर हमने आधी शिमला मिर्च ली है जिसको हमने बारीक काट लिया है, एक टमाटर लिया है जिसको भी हमने बारीक काटा है, और हमने लिया है यहाँ पर एक प्याज। प्याज को भी आपको बिल्कुल फाइन चॉप कर लेना है, और हरी मिर्च। तो सबसे पहले हम टॉपिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो टॉपिंग के लिए यहाँ पर हम टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज तीनों चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो मैं यहाँ पर बता दूं कि आप पिज़्ज़ा में कोई भी सब्जी मिला सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, जो भी आपको पसंद हो, मन मुताबिक कोई भी सब्जी ऐड कर सकते हैं टॉपिंग के लिए। तो मैं यहाँ पर प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च डाल रही हूँ। अब मैं यहाँ पर डालूंगी आधा चम्मच नमक और इसमें मैं डालूंगी पिसी हुई लाल मिर्च। और अब मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारी टॉपिंग जो है बन करके तैयार हो गई है। अब हम लेंगे एक रोटी, जो भी बची हुई रोटी हो, आप जैसे सुबह बना लेते हैं, ज़्यादा शाम को बच जाती है, तो आप इस तरीके से उन बच्चों के लिए पिज़्ज़ा बना सकती हैं। तो बच्चे बहुत पसंद करेंगे ये पिज़्ज़ा। आप रोटी नहीं है तो आप पराठे से भी बना सकते हैं इसको। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच घी लेकर के सभी जगह लगा दूंगी। आप बटर भी लगा सकते हैं। तो घी या बटर लगाने से होगा ये कि जो रोटी है निचला हिस्सा तो सिक ही जाता है, लेकिन जो ऊपर की परत होती है वो अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो पाती है। तो घी लगने से ऊपर का हिस्सा भी क्रिस्पी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम डाल रहे हैं चाट मसाला। तो आपको आधा चम्मच चाट मसाला लेना है और इसमें अच्छे से आपको लगा देना है ताकि जो पिज़्ज़ा का टेस्ट है बहुत अच्छा आए। तो ये देखिए, आपको अच्छे से इसको सभी जगह चाट मसाले को फैला देना है।
अब हम इसमें डाल लगाएँगे पिज़्ज़ा सॉस। तो अगर आपके यहाँ पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप टोमेटो केचप भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरे पास है तो मैं पिज़्ज़ा सॉस ही लगा रही हूँ। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है घर पर नहीं होता है पिज़्ज़ा सॉस, तो आप उसकी जगह केचप लगा सकती हैं, टोमेटो बहुत अच्छा लगता है वो भी। तो इसको मैं सभी जगह अच्छे से कवर कर देती हूँ। तो ये देखिए मैंने पिज़्ज़ा सॉस लगा लिया है। अब हमने जो टॉपिंग के लिए सब्जियाँ तैयार की थी तो उन सभी सब्जियों को हम इस तरह से फैला देते हैं। तो ये देखिए कितनी सारी हम सब्जियाँ इसमें फैला रहे हैं। तो बच्चों के लिए काफ़ी हेल्दी होती हैं सब्जियाँ। वैसे तो बच्चे हमारे नहीं खाते हैं, लेकिन इस बहाने से वो ज़रूर खाएंगे और मांग मांग कर खाएंगे और रोटी भी खा लेंगे। अब यहाँ पर मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था। तो इसको चीज़ को हम अच्छे से कवर कर देंगे। तो चीज़ थोड़ा आप ज़्यादा डाल दें क्योंकि बच्चों को चीज़ जो है बहुत पसंद होता है, तो आप ज़्यादा डाल देंगी तो सब्जियां भी सारी कवर हो जाएंगी और बच्चों को दिखेगा भी नहीं सारी सब्जियां जहां कवर हो चुकी हैं। आप चाहे जो भी सब्जियां हो डाल सकती हैं। और अब हम ऊपर से हरी मिर्च जो हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके रखी थी उसको भी हम ऊपर से डेकोरेट कर देते हैं। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना भी डालें, बच्चों के लिए बना रही हैं तो, या सब्जियां जो है कुछ आप ऊपर लगाना चाहती हैं तो ऊपर भी लगा सकती हैं। तो मैंने सारी सब्जियों को छिपा दिया है क्योंकि मैं अपनी बेटी के लिए बनाने वाली हूँ, तो उसको पता नहीं चलना चाहिए मैंने क्या-क्या सब्जियाँ डाली हैं। तो इस तरीके से मैंने सब्जियों को नीचे किया है, चीज़ को मैंने ऊपर किया है। तो अब पिज़्ज़ा बनाने के लिए यहाँ पर हम लोहे का तवा ले रहे हैं। आप चाहे तो नॉन स्टिक भी ले सकते हैं, लेकिन लोहे के तवे में जो पिज़्ज़ा हमारा बनने वाला है एकदम अंदर तक क्रिस्पी बनता है और जल्दी ही चीज़ जो है मेल्ट हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर हमने रोटी ली है, रोटी ज़्यादा मोटी तो होती नहीं है, तो करीब पाँच मिनट ही लगेंगे लोहे के तवे में और आपका चीज़ जो है बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा, सब्जियाँ भी पक जाएंगी। तो अब हम इसको एक लिड ले लीजिए या कोई ढक्कन प्लेट कुछ भी हो, आप उससे इसको कवर कर दीजिए और ओनली पाँच मिनट के लिए आप इसको बिल्कुल धीमी आंच पर इसको पाँच मिनट के लिए आप रखा रहने दीजिए। मीडियम या तेज़ आंच बिल्कुल भी मत कीजिएगा क्योंकि ये रोटी बहुत पतली होती है, वरना ये जल जाएगी। धीमी आंच में रोटी बहुत अच्छी क्रिस्पी सिकेगी और जो पिज़्ज़ा है, जो चीज़ है वो भी आपका मेल्ट हो जाएगा, बहुत ही चीज़ी बनेगा पिज़्ज़ा। तो ये देखिए मैं बिल्कुल मेल्ट हो चुका है चीज़ जो है। तो अब हम इसको अलग एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये बहुत आसानी से निकल जाती है। ये देखिए कितना बढ़िया रोटी पिज़्ज़ा बन करके तैयार हो गया है। कोई कह भी नहीं सकता कि ये रोटी का पिज़्ज़ा है। बहुत ही यमी, बिल्कुल देखने में बहुत ही लाजवाब। इसको आप चाकू या पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसको कट कर लीजिए। तो मैंने इसको काट लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया पिज़्ज़ा, रोटी पिज़्ज़ा बन करके तैयार हो गया है। बिल्कुल चीज़ी, बहुत ही पसंद आएगा आपके बच्चों को। एक बार ज़रूर दीजिएगा। मैं अपने बच्चों को लिए हमेशा बनाती रहती हूँ, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इसको, रोटी पिज़्ज़ा एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को करिएगा लाइक, शेयर, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।